नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सावन सुमवार के व्रत की विधी के बारे में कि सावन सुमवार के दिन आपको कैसे पूजा करनी चाहिए क्या सामगरी चाहि उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोग को मिल सके यह व्रत श्रावन महीने में आने वाले सभी सुमवारों को सावन सुमवार व्रत विधी के अनुसार किया जाता है श्रावन में विशेश सत्य सुमवार की शिवजी का व्रत और पूजा का विशेश महत्तव और विधान है श्रावन मा में परतेक सोमवार को शिव जी की पूजा और वरत करने वाले भक्त जनों पर सिव जी की विशेश अनुकमपा रहती है यह वरत सावन सोमवार वरत विदी के अनुसार ही करना चाहिए श्रावन का महिना भगवान शिव का प्रिय महिना है इसलिए यह महिना पूरे शिव परिवार को समर्पित है वैसे तो महा सभी महा में सोमवार आते हैं किरनतु सावन के महिने में आने वाले सोमवार का वरत विशेश में तो बताये गए हैं सावन में आने वाले सोमवार को हम वन सोमवार भी कहते हैं इस व्रत को सावन सोमवार व्रत विदी के अनुसार करने से शिवजी की किर्पया बनी रहती है तो चलिए फिर बिना देर गवाए हम करते हैं बात सावन सोमवार व्रत की या फिर वन सोमवार व्रत की विधी के बारे में सावन सोमवार व्रत विधी की बात करें तो इस दिन आव्यक्ति को प्रात्य काल ब्रह्म मूरत में उठकर अपने नित्य कर्मों से निर्वर्थ हो लें ब्रह्मूरत का समय इसलिए बताया गया है क्योंकि यह समय देविक कार्य और पूजा पाट करने के लिए अतियुक्तम मना गया है आप ब्रह्मूरत नहीं तो सुबह सूरज उगने से पहले उठने की कुशिश करें सननादी से निर्वर्ट होने के पशाथ शिवजी के जलाभी शेक के लिए तामबे का पात्र या कोई भी पात्र जो उपलब्ध हो अच्छी तरीके से साफ कर लें और उसे गंगा जल या साधरन जल लें सिवजी को अर्पित करने के लिए बेन पत्र पुश और यदि उपलब्ध हो तो धतूरे के फूल वे आपके फूल भी लें 95 वर्ट विदी के अनुसार सरपर्तम शिवजी को जल से सनान कराएं उसके बाद दूद, दही, शहएद, घी, हल्दी, शक्कर से अविशेक करके पुनय जल से सनान करें फिर शिवजी को जनेव धारण कराकर चंदन रोली आधी से तिलक लगाएं। फिर अक्षत चड़ाएं। फिर शिवजी को जनेव धारण करना चाहिए। इस दिन मास, मदीरा और तामसिक भोजन की सेवन से बचना चाहिए। केवल सात्विक भोजन को ही अपनाना चाहिए। सावन सोमवार वरत के दिन एनातिक कार्य करने से बचे नकारात्मक विचारों को मन में ना लाएं। ब्रहम चर्यक आप पालंड करें। यह वन सोमवार का वरत इसलिए भी कहते हैं क्योंकि इस दिन बोजन में बोजन वन में ही ग्रैंड किया जाता है। तो हो सके तो आप घर पर बोजन ना करके बाहर भी कर सकते हैं। सावन के महीने में हरी पत्यदार सबजियों का त्याब किया जाता है अते इसका सेवन ना करें। और इसका वेग्यानिक कारण ये है कि सावन के महीने में बारिश का मोसम होता है इसलिए हरी सबजियों में कीड़े लग जाते हैं जो हमारे स्वास्ते को खराब कर सकते हैं सावन के महीने में हर्याली का मोसम रहता है और हर्याली शिवजी को अत्यन परिये है इसलिए पेड़ पोधो को काटने से बचे प्रकर्ती को नुकसान ना पहुंचाए सावन सोमार वरत के दिन बैंगन खाने से बचे क्योंकि बैंगन को शास्तरों में अशुद बताया गया है तो यह थे दोस्तों वरत की विदी और कुछ नियमों के बारे में जानकारी इसी तरीके की और जानकारी पाने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले जै महाकार